नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। मैं वीरेंद्र शर्मा एस चांद के ऑफिशियल YouTube channel में। आज आपके सामने वीडियो सॉल्यूशन क्रम में टॉपिक नंबर हमारा रहेगा आज 22, जो कि इंपॉर्टेंट टॉपिकों में से एक आता है चक्रवृद्धि ब्याज। ये हमारा साधारण ब्याज के बाद अगला टॉपिक चक्रवृद्धि ब्याज है। काफ़ी सारे क्वेश्चन आपको इसमें मिक्स मिलेंगे जो सीआई और एसआई पर आधारित है। तो इस वीडियो को देखने से पहले आप साधारण ब्याज वाले मेरी वीडियो जरूर देखना, क्योंकि हेल्प करेगा आपको इस टॉपिक में। और वीडियो देखने से पहले हमारे एस चांद के ऑफिशियल YouTube channel को आप जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ताकि समय समय पर आपको नोटिफिकेशन साथ साथ मिलता रहे। तो स्टार्ट करेंगे हम आज की वीडियो। और स्टार्ट करने से पहले आपको बेसिक पूरा यहाँ पे प्रॉपर कराया जाता है और बेसिक करने के बाद हम टॉपिक स्टार्ट करेंगे। देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, बट हमें क्वेश्चन करने से पहले इसका बेसिक समझना है। बेसिक होता है इसमें मूलधन। एक वर्ड होता है मूलधन, इसको प्रिंसिपल कहा जाता है, पी से डिनोट करते हैं। मूलधन को पी से डिनोट करते हैं। प्रिंसिपल, जो धन उधार दिया जाता है, जो पैसा हम किसी को उधार देंगे उसको मूलधन कहा जाता है। तो जो पैसा उधार दिया जाए, उधार दिया जाए, जो पैसा उधार दिया जाए उसको मूलधन कहा जाता है। और ब्याज हमेशा मूलधन पर ही ज्ञात करना होता है, तो ब्याज आपको हमेशा मूलधन पर मिलता है। सेकंड वर्ड होता है हमारा अमाउंट, अर्थात मिश्रधन। मिश्रधन को मैं ऐसे लिखूंगा अमाउंट। अमाउंट होता है जिस धन में ब्याज को भी शामिल कर लिया जाए, जिस पैसे में अगर ब्याज को भी शामिल करेंगे उसको मिश्रधन कहा जाएगा। तो यानी कि जो पैसा, जो पैसा जिस पैसे में ब्याज को शामिल कर लिया जाए, अर्थात मूलधन प्लस ब्याज। मूलधन प्लस ब्याज अगर आप करेंगे तो मिश्रधन होता है। तो जो पैसा हम उधार देंगे उसको मूलधन कहेंगे और जो पैसा ब्याज सहित वापस लेंगे उसको अमाउंट कहा जाएगा। अब कुछ छोटे छोटे पॉइंट है जो हमें ध्यान से देखने हैं। जैसे कि किसी क्वेश्चन में कहा जाए एक साल बाद, जैसे एक साल बाद हो गया पांच हजार रुपये, एक साल बाद पांच हजार रुपये होता है। अब ये जो एक साल बाद पैसा होता है, दो साल बाद होता है, छह महीने बाद होता है, इस पैसे को मिश्रधन कहा जाता है। तो ये छोटे छोटे पॉइंट है जो आपको ध्यान से देखने हैं। तो एक साल बाद, दो साल बाद ये अमाउंट होता है, इसमें मूल प्लस ब्याज शामिल होता है। और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको ध्यान रखने हैं। देखिए, अगर हमारा वर्ष है, वर्ष, दर और समय, अगर ब्याज वार्षिक है।
वार्षिक है तो दर हमारी आर रहेगी, दर हमारी रहेगी आर और समय रहेगा टी। अर्थात जो भी समय दिया है वही समय आपको रखना है, समय हमें सेम रखना है, रेट आपको सेम रखना है। तो क्वेश्चन में बोला जाता है ब्याज वार्षिक लिया जाए, अगर ब्याज छमाही लिया जाए, ब्याज यदि छमाही हो, अगर ब्याज छमाही देय होता है तो एक साल में ब्याज दो बार लिया जाता है। तो जो भी समय दिया होगा उसको डबल करेंगे और रेट आधा होता है, तो टाइम को हम डबल करेंगे और रेट को हम आर बाई टू करेंगे। ये पॉइंट आपको हमेशा ध्यान रखना, क्योंकि क्वेश्चन में लिखा होता है कि ब्याज वार्षिक लिया जाए या छमाही। अगर ब्याज वार्षिक लिया जाए तो हमें ध्यान रखना है समय डबल होता है, रेट आधा होता है। अगर ब्याज छमाही लिया जाए, अगर ब्याज चार महीने में लिया जाए, अगर किसी क्वेश्चन में बोला जाए कि ब्याज हर चार महीने में लिया जाए तो एक साल में ब्याज व्यक्ति तीन बार लेगा। समय को तीन से गुना और दर को तीन से डिवाइड। समय हो जाएगा हमारा थ्री टी और रेट हो जाएगा आर बाई थ्री। अगर किसी क्वेश्चन में बोला जाए कि ब्याज हर चार महीने में एक बार, तो हमें हमेशा कोई भी ब्याज साल पर देखना होता है, तो समय को तीन से गुना और दर को तीन से डिवाइड। अगला पॉइंट होता है अगर ब्याज हर तीन महीने में लिया जाए, अगर ब्याज हर तीन महीने में लिया जाए, अगर ब्याज हर तीन महीने में लिया जाए तो साल में ब्याज चार बार लिया जाएगा, तो समय को चार से गुना और दर को चार से डिवाइड, ये आपको लेना आर बाई फोर। अगर किसी क्वेश्चन में ब्याज हर दो महीने में लिया जाए, अगर ब्याज हर दो महीने में लिया जाए, ब्याज अगर कोई व्यक्ति हर दो महीने में लेगा तो आपको हमेशा साल पर देखना होता है, तो साल में छह बार, तो समय को छह से गुना करेंगे और रेट को छह से डिवाइड करेंगे। जिससे गुना करेंगे रेट को उसी से डिवाइड करना है। अगर किसी क्वेश्चन में लिखा जाए कि ब्याज हर महीने बाद दे, एक महीने बाद दे है, अगर ब्याज हर महीने लिया जाए, अगर ब्याज हर महीने में लिया जाए तो साल में बारह बार, तो जो भी समय होगा उसको बारह से गुना करेंगे और रेट को बारह से डिवाइड कराएंगे, ये हो जाएगा रेट बाई ट्वेल्व। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो हमें ब्याज स्टार्ट करने से पहले नॉलेज इनके बारे में पता होना चाहिए। ब्याज अगर वार्षिक है तो रेट और दर के साथ कोई भी बदलाव नहीं करेंगे। ब्याज अगर छमाही है तो टाइम डबल होगा, रेट आधा होगा। अगर ब्याज हर चार महीने बाद दे है तो टाइम तिगुना होगा, रेट तिहाई होगा। इसी क्रम में मैंने आपको सारे पॉइंट यहाँ पे लिख दिए और इससे बाहर आपको एक भी क्वेश्चन नहीं मिल सकता। चलो अगला पॉइंट हमारे सामने है। एक निश्चित राशि पर दो साल के लिए आठ परसेंट प्रतिवर्ष की दर से साधारण ब्याज समान राशि पर दस परसेंट की दर से दो साल के चक्रवृद्धि ब्याज से दो सौ पच्चीस रुपये कम है। देखिए हमें ध्यान रखना है, साधारण ब्याज हर साल का बराबर होता है, बट चक्रवृद्धि ब्याज होता है जब ब्याज पर भी ब्याज लगा दिया जाए। चक्रवृद्धि ब्याज का अर्थ होता है जब ब्याज पर भी ब्याज लगाया जाए, यदि ब्याज पर भी ब्याज वसूला जाए, ब्याज पर भी ब्याज लगाया जाए।
तो उसे सीआई चक्रवृद्धि ब्याज कहते हैं। ये हमें ध्यान रखना है, ये पॉइंट हमें ध्यान रखना है। जब ब्याज पर भी ब्याज लगा दिया जाए तो उसी को Compound Interest कहा जाता है। तो स्टार्ट करेंगे आज का पहला क्वेश्चन। एक निश्चित समय पर दो साल के लिए आठ परसेंट की दर से साधारण ब्याज और समान राशि पर दस परसेंट प्रति वर्ष की दर से दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज से दो सौ पच्चीस रुपये कम है। देखिए, दो ब्याज की बात कर रहा है, एक साधारण और एक चक्रवृद्धि। तो आपको यहाँ पे दो टेबल बना लेनी है, साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज की, और अमाउंट आप एक ही रुपए मान सकते हैं। चलो हम सौ रुपए पे चेक करते हैं। अगर हम मूलधन सौ रुपए माने, मूलधन अगर हम सौ रुपए माने तो दो साल के लिए क्वेश्चन है और एक साल का ब्याज है आठ परसेंट, तो सौ पे आठ आठ होगा पहले साल और अगले साल भी आठ होगा। साधारण ब्याज हर साल बराबर होता है। अगर हम मूलधन सौ रुपये माने तो पहले साल भी आठ रहेगा, अगले साल भी आठ रहेगा, ठीक है, सोलह रुपये, या एक साल का आठ परसेंट, दो साल का सोलह परसेंट, इसका सोलह परसेंट करेंगे सोलह रुपये। ये तो हो गया हमारा साधारण। बट जब चक्रवृद्धि ब्याज की हम बात करेंगे, सीआई चक्रवृद्धि ब्याज अगर हम सौ रुपये पे चेक कर रहे हैं, बट चक्रवृद्धि ब्याज का जो रेट है हमारा टेन परसेंट है, तो इसका टेन परसेंट करेंगे दस और इसका दस। थोड़ा ध्यान से देखना, चक्रवृद्धि ब्याज की टेबल आपको ध्यान से देखनी है। सबसे पहले बराबर बांटेंगे आप, बराबर बांटने के बाद अभी ये मूलधन पे आपने दस रुपये और इस पे भी दस रुपये। चक्रवृद्धि ब्याज होता है जब ब्याज पर भी ब्याज लगा दिया जाए, तो हमें ध्यान रखना है पीछे का दस परसेंट और करेंगे एक। दोबारा देखें, देखो इससे पीछे कोई भी ब्याज नहीं है। पहले साल का चक्रवृद्धि और साधारण बराबर होता है, तो पहले साल छोड़े, जब दूसरे स्टेप पाओगे तो जो पीछे ब्याज है उसका टेन परसेंट और करेंगे। अगर हम यहाँ पे साधारण ब्याज देखेंगे तो सोलह रुपये और चक्रवृद्धि ब्याज अगर हम देखेंगे तो इक्कीस रुपये। ये हमारा बना है इक्कीस रुपये। अगर हम अंतर की बात करें तो पांच रुपये का अंतर आ रहा है यदि मूलधन सौ है। हमारा डिफरेंस आ रहा है पांच का, क्वेश्चन में दो सौ पच्चीस, तो पांच की वैल्यू दो सौ पच्चीस है, एक की वैल्यू है पैंतालीस। जब एक हिस्सा पैंतालीस के बराबर है और हमने मूलधन सौ रुपये माना है, सौ की वैल्यू बनेगा पैंतालीस सौ रुपये। तो पहले क्वेश्चन का आंसर हमारा बनेगा ऑप्शन नंबर ए, अर्थात पैंतालीस सौ रुपये। क्वेश्चन नंबर सेकंड, यदि चौदह सौ रुपये दो साल के लिए बीस परसेंट साधारण ब्याज पर और समान राशि दस परसेंट की दर से दो साल के लिए चक्रवृद्धि ब्याज पर निवेश किया गया तो दो साल का कुल अर्जित ब्याज हमसे पूछा जा रहा है। देखिए क्वेश्चन में चौदह सौ रुपये दो साल के लिए साधारण ब्याज पे भी निवेश किए गए और चौदह सौ रुपये समान राशि, समान राशि का अर्थ हुआ चौदह सौ रुपये, ये दस परसेंट की दर से दो साल के लिए, दोनों का रेट अलग अलग है बट समय दोनों का बराबर है और दोनों का कुल ब्याज पूछा जा रहा है, पहले का साधारण दूसरे का चक्रवृद्धि। चेक करते हैं। देखिए साधारण ब्याज होता है मूलधन, मूलधन हमारे सामने चौदह सौ, एक साल का 20 परसेंट आप करेंगे, इसका 20 परसेंट करेंगे 280, 20 बटे सौ यानी कि 280। पहले साल 280 और इस साल भी 280। साधारण ब्याज हर साल का बराबर होता है। वापस दोबारा देखें, अगर चौदह सौ रुपये और 20 परसेंट रेट है, चौदह सौ का 20 परसेंट दो सौ अस्सी, दो सौ अस्सी। सबसे पहले इन दोनों को बराबर बांटें। बराबर बांटने के बाद ये तो था हमारा साधारण। अगर हम चक्रवृद्धि की बात करें तो चौदह सौ रुपये का दो साल के लिए दस परसेंट के हिसाब से दो साल के लिए, तो इसका दस परसेंट हमें निकालना है। तो चौदह सौ रुपये का अगर हम दस परसेंट करें तो ये बनेगा एक सौ चालीस रुपये और यहाँ पे भी एक सौ चालीस बनेगा। चौदह सौ का दस परसेंट करेंगे तो एक सौ चालीस, एक सौ चालीस। बट आप निकाल लो चक्रवृद्धि ब्याज। चक्रवृद्धि ब्याज होता है जब ब्याज पर भी ब्याज निकाला जाए, तो इसका दस परसेंट और करेंगे जो कि आएगा चौदह रुपये। अब बोला जा रहा है दो साल का टोटल इंटरेस्ट कितना बनेगा। अब दो साल का टोटल इंटरेस्ट है, दोनों ब्याज आपको जोड़ने हैं, ये हो गया पाँच सौ साठ और चक्रवृद्धि ब्याज की बात करेंगे दो सौ अस्सी, दो सौ चौरानवे, दो सौ चौरानवे ये हो गया चार, नौ और छः पंद्रह, पाँच और दो सात और एक आठ। तो आंसर इसका आएगा आठ सौ चौवन रुपये। ऑप्शन नंबर आएगा बी। हमसे दोनों ब्याज यहाँ पे पूछे जा रहे हैं, सी आई बी और एस आई बी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपके सामने डिफरेंट टाइप का आपको क्वेश्चन मिलेगा। हर टाइप के क्वेश्चन मैं अपनी वीडियो में कवर करता हूं, तो वीडियो आप लगातार हमारी वॉच करें और टाइम से आपको अपडेट मिलता है। अगर आप हमारे एस चांद के ऑफिशियल YouTube channel को जरूर सब्सक्राइब करें। तो अगला क्वेश्चन है, दस परसेंट प्रति वर्ष की दर से चक्रवृद्धि ब्याज की दर से किसी राशि का ढाई साल का ब्याज दिया गया है सोलह सौ तेईस रुपये। यदि ब्याज वार्षिक रूप से संयुक्त होता है, क्वेश्चन में पूछा जा रहा राशि क्या है। देखिए ब्याज वार्षिक है और मैंने आपको बताया था वार्षिक वाले क्वेश्चन में रेट और टाइम को आप चेंज नहीं कर सकते। तो किसी भी क्वेश्चन में अगर मूलधन नहीं है, आपको कुछ पॉइंट यहाँ सीखने हैं। अगर किसी भी क्वेश्चन में मूलधन नहीं है तो आप रेट पे जाएंगे। रेट है टेन परसेंट, टेन अपॉन हंड्रेड, दस परसेंट का अर्थ हुआ एक बटा दस। और क्वेश्चन में साल देखेंगे ढाई, तो ढाई में हमें ध्यान रखना है तीन स्टेप पूरे करने हैं और तीसरे का आधा करना है। तो ढाई साल में आप तीन स्टेप पूरा करें, वो भी एक बटा दस के हिसाब से। अगर दो साल हैं तो नीचे जो संख्या होगी उसकी दो बार आपको गुना करनी है, क्योंकि हमें एक ऐसा नंबर चुनना है जिसको डिवाइड करे। दो साल इसके नीचे दो बार गुना सौ रुपये। अगर क्वेश्चन में तीन साल है तो आपको इसकी तीन बार गुना करनी है। तो हम मान लेते हैं माना एक हज़ार रुपये है, हम ये मान लेते हैं माना एक हज़ार रुपये लगाए हुए हैं। नीचे जो नंबर होगा उसकी तीन बार हमें मल्टीप्लाई करनी है एक हज़ार। अब एक हज़ार का एक बटे दस करेंगे आप सौ रुपये।
इधर भी सौ बनेगा और इधर भी सौ बनेगा। सबसे पहले बराबर बांटें। देखिए दो स्टेप वाले क्वेश्चन हम पिछले दो कर चुके हैं। अब का जो क्वेश्चन है हमारे सामने वो तीन साल के लिए लिखा हुआ है, तो इसका एक बटे दस करेंगे सौ रुपये, इसका एक बटे दस करेंगे सौ रुपये, इसका एक बटे दस करेंगे हम सौ रुपये। सबसे पहले तीनों को बराबर लिखें। लिखने के बाद इससे पीछे कोई भी ब्याज नहीं, चक्रवर्ती ब्याज होता है जब ब्याज पे भी ब्याज मिलना शुरू हो जाए, तो इससे पीछे ब्याज नहीं है, पहले साल आपको छोड़ना होता है। जब आप दूसरे साल आएंगे तो पीछे वाले का एक बटे दस, अगर इसका एक बटे दस करेंगे तो दस रुपये। अगर हम तीसरे साल आएंगे, तीसरे साल आएंगे तो पीछे वाले ब्याज का एक बटे दस, तीसरे साल आओगे इसका, इसका और इसका। देखिए जिस साल आप आएंगे उससे पीछे जो दिख रहा है उस सब का ब्याज करना है। तो तीसरे साल आएंगे इसका एक बटे दस, इसका एक बटे दस और इसका एक बटे दस, हमें सबका एक बटे दस यहाँ पे करना है। अब क्वेश्चन में लिखा हुआ है ढाई साल का चक्रवर्ती ब्याज। अब हमें ढाई साल का चक्रवर्ती ब्याज चेक करना है। पहले साल का सौ रुपये बनेगा, दूसरे साल का एक सौ दस बनेगा और तीसरे साल का हमारा ब्याज बनेगा एक सौ इक्कीस, बट तीसरी साल का आधा है, ये बनेगा दो सौ दस प्लस और ये बनेगा हमारा साठ दशमलव पाँच, तो ये आएगा दो सौ सत्तर पॉइंट पाँच। तो दो सौ सत्तर पॉइंट पाँच वैल्यू बनेगी सोलह सौ तेईस की, सोलह सौ तेईस की वैल्यू बनेगी। पॉइंट हटाएंगे तो हम एक ज़ीरो बढ़ाएंगे, पॉइंट बढ़ाएंगे तो ज़ीरो बढ़ाएंगे तो एक वैल्यू हमारी बनेगी, एक वैल्यू छः पंजे तीस, सात छिंग बयालीस, एक हिस्सा बनेगा हमारा छः के बराबर। तो एक हिस्सा हमारा छः के बराबर बनेगा और हमने मूलधन स्टार्टिंग में एक हज़ार माना हुआ है तो एक हज़ार वैल्यू बनेगी छः हज़ार की, तो ये वैल्यू हमारी बनेगी छः हज़ार रुपये। तो नोट करें आप, पहले अगले क्वेश्चन का हमारा आंसर रहना चाहिए ऑप्शन नंबर ए। एक बार वापस दोबारा देखें, इसमें हमने दो तीन पॉइंट यहाँ पे सीखे हैं। सबसे पहले रेट पे जाना है, अगर मूलधन नहीं है रेट पे जाएं तो रेट हमारी टेन परसेंट, टेन परसेंट को आप लिखेंगे एक बटा दस। अगर तीन साल है तो नीचे वाली संख्या की तीन बार गुना करेंगे तो ढाई साल में आपको तीन स्टेप पहले पूरे करने हैं। अगर ढाई, अगर डेढ़ साल होता तो दो स्टेप पूरे करने होते हैं। एक हज़ार रुपये माने, एक हज़ार का एक बटे दस करेंगे सौ, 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 सबसे पहले बराबर बांटें, फिर इसके एक बटे दस करेंगे दस, तीसरे साल आएंगे इसका एक बटे दस, इसका करें और इसका करें। अब क्वेश्चन में लिखा हुआ है ढाई साल का चक्रवर्ती ब्याज। पहले साल का चक्रवर्ती ब्याज हमारे सामने है सौ रुपये, दूसरे साल का एक सौ दस, तीसरे साल का एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस का आधा करेंगे तो ये बनेगा साठ पॉइंट पाँच। तीनों का योग बराबर ये एक की वैल्यू छः बनेगी, मूलधन हमने एक हज़ार माना है तो एक हज़ार वैल्यू बनेगी हमारी छः हज़ार की। नेक्स्ट, चलो अगला क्वेश्चन हमारे सामने है। क्वेश्चन लिखा हुआ है तीन साल और दो साल के सीआई और एसआई के बीच का अंतर दिया है तेईस अनुपात सात, प्रतिवर्ष की दर हमसे पूछी जा रही है। मतलब तीन साल के सीआई एसआई का अंतर और दो साल के सीआई एसआई का अंतर का रेशो आपको दिया गया है तेईस अनुपात सात, पूछा जा रहा रेट कितना, ये पॉइंट आपको सीखना है।
उसके बाद मैं दो तीन क्वेश्चन आपको इसके डायरेक्ट सिखाऊंगा। देखिए इसका फॉर्मूला अगर आप याद करना चाहें तो फॉर्मूला होता है three B plus C upon B. क्यों होता है एक बार देखें। जो भी मूलधन होता है उसका पहले आप दोनों साल बराबर ब्याज लेते हैं। अगर आप साधारण ब्याज लेंगे तो दोनों साल बराबर रहेगा, बट अगर चक्रवृद्धि ब्याज देखेंगे तो इसका दोबारा ब्याज, इसका भी ब्याज आता है, पीछे वाले का दोबारा ब्याज। हमने ए रुपए का ब्याज कुछ नया मान लिया बी रुपए, और सी आई एस आई के अंतर के लिए पहली लाइन छोड़ दो। सी आई और एस आई के अंतर की अगर बात करें तो पहली लाइन छोड़ दें, क्योंकि पहली लाइन में ये सी आई में भी आती है और ये एस आई में भी आती है। वापस दोबारा देखें, हम कोई मूलधन मान चुके हैं, पी मान लिया, इसका कुछ ना कुछ ब्याज आएगा, पहले बराबर बांटते हैं, फिर इसका दोबारा ब्याज निकालते हैं। अगर साधारण ब्याज होता तो टू ए होता, भाई अगर ये साधारण होता तो टू ए होता, चक्रवर्ती ब्याज है टू ए प्लस बी, तो साधारण होता टू ए होता, चक्रवर्ती two two A plus B, अगर दोनों में अंतर करेंगे तो बी आएगा। इसी तरह अगर तीन साल के लिए देखें, तीन स्टेप तैयार करेंगे। चलो इसका मैंने बराबर ब्याज मान लिया ए ए ए। सबसे पहले हम इन्हें बराबर बांटते हैं, उसके बाद पीछे वाले का दोबारा ब्याज निकालते हैं बी। तीसरी साल आओगे इसका ब्याज, इसका ब्याज, और बी का कुछ नया मान लेते हैं सी, बी का हम कुछ नया मान लेते हैं सी। तो इसी तरह इसमें भी पहली लाइन छोड़ दो, तो तीन साल, देखिए तीन साल का बना है three B plus C ratio, और दो साल के लिए बी बना है, तो हमें ये फॉर्मूला डायरेक्ट याद रखना है, three B plus C upon B बराबर दिया गया है तेईस बटे सात। अगर हम कंपेयर कराएं तो बी का मान सात है, बी का मान यहाँ पुट करें सात, बी का मान सात है, सात पुट करें, सात तीन इक्कीस और दो तेईस, सात तीन इक्कीस और दो तेईस, सी का मान आना चाहिए दो। इस क्वेश्चन में सी का मान आएगा दो। अब हम ध्यान से देखें, बी का मान है क्वेश्चन में सात और सी का मान आ रहा है दो, तो ये जो दो रुपये है, सी जो ब्याज होता है वो बी का होता है, तो दो रुपये ब्याज है सात पर, और गुना करेंगे सौ से, तो ये आएगा दो सौ बटे सात। इस सवाल का आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए। चलो एक बार वापस फिर देखें, दो साल का सी I S I का अंतर बी होता है, तीन साल का थ्री बी प्लस सी होता है, तो बी का मान सात, सात पुट करें, सात तीन इक्कीस और सी का मान दो रखेंगे तेईस बनेगा। अब सी रुपये ब्याज बनता है बी का, तो सी का अर्थ है दो और बी का अर्थ है सात, तो दो रुपये ब्याज बना है सात का और गुना करेंगे आप सौ से। बट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप डायरेक्ट समझना चाहें, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम डायरेक्ट करना चाहें तो ये था तेईस अनुपात सात। हम इसका तीन बार गुना करेंगे, आपने फॉर्मूले में भी ये देखा, तीन बार गुना करें, सात या इक्कीस, जो बचा उसे लिखो, तो दो रुपये बचा, वो जो दो रुपये वो सात का ब्याज है गुना सौ। अगर एग्जाम में आपको करना है तो इसकी तीन बार गुना करें इक्कीस, जो बचेगा उसे ऊपर, और ये सात रुपये का ब्याज है गुना सौ। एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं, तैतीस अनुपात तैतीस अनुपात मान लेते हैं नौ।
अगर तैंतीस अनुपात नौ होता तो नौ की तीन बार गुना करें, नौ तिया सत्ताईस, नौ तिया सत्ताईस बचा कितना, सत्ताईस छः बचा, छः बटे नौ गुना सौ, तो आंसर बनता आपका छः सौ बटे नौ। आगे भी आप इसको कैंसिल कर सकते हैं। नेक्स्ट, चलो अगला क्वेश्चन हमारे सामने है। अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है, एक राशि में आठ वर्ष में साधारण ब्याज चालीस परसेंट बढ़ जाता है। कोई राशि आठ साल में चालीस परसेंट बढ़ जाती है, उसी दर पर दो वर्ष में दो वर्ष में तीस हजार रुपये का चक्रवृद्धि ब्याज हमसे पूछा जा रहा है। कहता उसी दर पर, सबसे पहले आपको रेट आइडेंटिफाई करनी है। तो रेट देखिए आप सभी, साधारण ब्याज हर साल बराबर होता है, साधारण ब्याज हर वर्ष बराबर होता है। अगर 40 परसेंट आठ साल में बढ़ी है तो एक साल में बढ़ी है पाँच परसेंट, चालीस परसेंट बढ़ी है पाँच आठ वर्ष में तो एक साल में बढ़ी है पाँच परसेंट। इसका अर्थ ये हुआ कि हर साल रेट हमारा फाइव परसेंट इंक्रीज हो चुका है। अब क्वेश्चन देखते हैं, दो वर्ष में तीस हजार रुपये का चक्रवृद्धि ब्याज बताएं। दो साल में निकालना है, पैसा हमारे सामने तीस हजार है, तीस हजार, तीस हजार के दो स्टेप आपको तैयार करने हैं और रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको दिया गया है पाँच। तो अगर हम इसका पाँच परसेंट निकालें तो पाँच परसेंट आएगा इसका पंद्रह सौ और इधर भी पंद्रह सौ। सबसे पहले हम इसे बराबर बांटेंगे, फिर पीछे वाले का ब्याज दोबारा निकलेगा फाइव परसेंट, पीछे वाले का पाँच परसेंट करेंगे पिछहत्तर, टोटल जोड़ेंगे तो ये हमारा बनेगा तीन हजार पिछहत्तर। तो इस सवाल का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। सबसे पहले रेट का आपको हिंट दिया गया है कि अगर आठ साल में चालीस परसेंट रेट बढ़ा है तो हर साल पाँच परसेंट बढ़ा है। अब हर साल पाँच परसेंट बढ़ा है तो तीस हज़ार का पाँच परसेंट पाँच परसेंट और इसका पाँच परसेंट और निकालेंगे। नेक्स्ट, चलो किसी राशि पर अठारह परसेंट प्रति चक पर, प्रतिवर्ष चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दूसरे साल के लिए ब्याज में छब्बीस सौ पचपन रुपये प्राप्त होंगे। मतलब दूसरे साल का आपको पैसा दिया गया है और आपसे मूलधन निकलवा रहा है। क्वेश्चन ध्यान से पढ़ें, किस राशि पर 18 परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दूसरे वर्ष के लिए ब्याज के रूप में, ये ब्याज आपको दिया गया है दूसरे साल के लिए। एक क्वेश्चन होता है दोनों साल, अब ध्यान से देखें मूलधन नहीं है, तो जैसा कि मैंने आपको समझाया था अगर किसी भी क्वेश्चन में मूलधन नहीं है तो आपको रेट पे आना है और रेट है हमारी अठारह परसेंट, दो से नौ बार, दो से पचास बार। सबसे पहले रेट पर जाएंगे नौ बटे पचास। क्वेश्चन में दो साल है, अगर क्वेश्चन में दो साल होंगी तो नीचे वाली संख्या की दो बार गुना करनी है, पच्चीस सौ रुपये। अब हम पच्चीस सौ रुपये मान लेते हैं और दो स्टेप आपको तैयार करने हैं। पच्चीस सौ का नौ बटे पचास करेंगे, अगर हम पच्चीस सौ रुपये का नौ बटे पचास करेंगे, जीरो से जीरो खत्म, पाँच से पचास बार, साढ़े चार सौ, साढ़े चार सौ, साढ़े चार सौ। सबसे पहले बराबर बांटो, सबसे पहले हमें बराबर बांटना है और फिर आपको पीछे वाले का दोबारा ब्याज निकालना है। चार सौ पचास का नौ बटे पचास।
नौ बार ये आएगा इक्यासी रुपये। वापस दोबारा देखें, आपने फिर मैंने जो पॉइंट पीछे आए थे उन्हीं को दोबारा मैंने रिपीट कर रहा हूँ। रेट अठारह परसेंट है। जब भी क्वेश्चन में मूलधन नहीं मिले आपको तो रेट पे आना है, और रेट अठारह परसेंट है, इसको नौ बटे पचास कहेंगे। अगर क्वेश्चन में दो साल है तो इसकी दो बार गुना करेंगे, पच्चीस सौ रुपये माने, पच्चीस सौ का नौ बटे पचास, नौ बटे पचास, अब पीछे वाले का नौ बटे पचास दोबारा करेंगे, ये आ गया। उसके बाद लिखा हुआ है दूसरे साल का ब्याज। अब दूसरे साल का ब्याज लिखा हुआ है तो हमारा दूसरे साल का ब्याज आ रहा है एक आठ पाँच तेरह और पाँच, पाँच सौ इकतीस। हमारा दूसरे साल का ब्याज है पाँच सौ इकतीस। अगर क्वेश्चन में दोनों साल का ब्याज दिया होता तो आप दोनों साल का ब्याज जोड़ते नौ सौ इक्यासी। अब क्वेश्चन में पाँच सौ इकतीस की वैल्यू दी है छब्बीस पचपन। अगर हम एक हिस्सा पता करेंगे तो पाँच के बराबर। इसका अर्थ ये हुआ कि हमारा ब्याज और उसके ब्याज में एक अनुपात पाँच यानी पाँच गुना आ रहा है। जब एक हिस्सा पाँच के बराबर और मूलधन हमने पच्चीस सौ माना था, जो मूलधन आप मानेंगे उतनी ही वैल्यू आपको ज्ञात करनी है। तो पच्चीस सौ की पाँच से गुना कर लें, पच्चीस सौ की हम गुना पाँच से करेंगे एक सौ पच्चीस डबल जीरो, तो आंसर आएगा हमारा बारह हजार पाँच सौ रुपये। नेक्स्ट, चलो अगला क्वेश्चन हमारे सामने है। अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है, किसी धनराशि पर पाँच परसेंट प्रति वर्ष की दर से दो साल के लिए अर्जित साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के अंतर बयालीस रुपये है। पूछा जा रहा मूलधन कितना है। ध्यान से देखें, पाँच परसेंट को बोलेंगे एक बटा बीस, पाँच परसेंट का अर्थ हो गया एक बटा बीस। क्वेश्चन में दो साल है, अगर क्वेश्चन में दो साल है तो नीचे संख्या की आप दो बार गुना करेंगे, इसकी दो बार गुना करेंगे चार सौ रुपये। हम मूलधन एक ऐसा चुनेंगे जिसको वन बाई ट्वेंटी डिवाइड कराए, वो नंबर है हमारा चार सौ। दोबारा देखें, पाँच परसेंट को एक बटा बीस बोलेंगे। अगर क्वेश्चन में दो साल है तो नीचे संख्या की दो बार आपको मल्टीप्लाई करनी है चार सौ रुपये। चार सौ का अगर एक बटा बीस करेंगे तो बीस और इधर भी बीस, फिर बीस का एक बटे बीस करेंगे तो एक आएगा, बीस का एक बटे बीस करेंगे तो हम एक आएगा। क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर। अब सीआई और एसआई के डिफरेंस की बात कर रहा है, पहली लाइन आप छोड़ दें, क्योंकि पहली लाइन अगर आप साधारण ब्याज देखेंगे तो चालीस आएगा, बराबर होता है, चक्रवृद्धि देखेंगे तो इकतालीस आएगा। दोनों में देखिए अंतर है एक, और एक वैल्यू बनेगी बयालीस की। अगर एक हिस्सा हमारा बयालीस के बराबर है और हमने माना था चार सौ हिस्से, चार सौ की गुना बयालीस से करें, अगर हम चार सौ की गुना बयालीस से करेंगे तो ये आएगा हमारा सोलह हजार आठ सौ रुपये। तो इस सवाल का आंसर बनना चाहिए हमारा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट, फिर अब वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से कोई धन तीन साल में एक सौ पच्चीस बटे चौसठ गुना हो जाता है। पूछा जा रहा रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है। अब ये क्वेश्चन आपको ध्यान से देखना है, दर हम कैसे निकालते हैं, पहले इसका प्रॉपर तरीका देखते हैं। हमारा फॉर्मूला होता है ए बराबर पी।
One plus R by hundred की पावर एन। चक्रवर्ती मिश्रधन का फॉर्मूला होता है ए बराबर P one plus R by hundred की पावर एन। अगर हम देखें क्वेश्चन में हमारे पास चौंसठ रुपये थे और चौंसठ के एक सौ पच्चीस, तो प्रिंसिपल चौंसठ है, अमाउंट एक सौ पच्चीस हो गया, वन प्लस रेट, रेट हमें नहीं पता, अपॉन हंड्रेड, और समय क्वेश्चन में तीन साल है। सबसे पहले मैं आपको इस क्वेश्चन का प्रॉपर तरीका सिखा रहा हूं, कुछ तरीका करने के बाद फिर इसकी डायरेक्ट अप्रोच हम लेंगे। ये अपॉन में आएगा इधर एक सौ पच्चीस बटे चौंसठ बराबर one plus R by hundred की पावर तीन। अब हमें देखना है ये नंबर किसी ना किसी नंबर का क्यूब है, ये पाँच बटे चार का क्यूब है, बराबर हो जाएगा one plus R by hundred के पावर क्यूब। इससे ये हटेगा, वन इधर आके माइनस हो जाएगा बराबर आर बाई हंड्रेड, तो ये बचेगा one by four is equal to R by hundred, तो आर बराबर आएगा हमारा ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो इस सवाल का आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी। अगर प्रॉपर तरीके की बात करें तो ये हमारा प्रॉपर तरीका है, बट एग्जाम में हमें कैसे करना है इसके तुरंत बाद मैं उस अप्रोच को बताऊंगा। देखिए हमें लिखने का तरीका, आपको लिखना है मूलधन और मिश्रधन। क्वेश्चन में अगर मूलधन मिश्रधन दिया है तो आप ऐसे लिखेंगे, क्योंकि फॉर्मूले से मैंने सारी चीज़ आपको क्लियर कर दी है। चौंसठ रुपये मूलधन है, एक सौ पच्चीस रुपये। क्वेश्चन में तीन साल है, जितनी साल होगी उतना रूट लेंगे, तो चौंसठ का क्यूब है चार और एक सौ पच्चीस का आएगा पाँच। मतलब ऐसा नंबर आपको देखना जिसकी तीन बार गुना करें चौंसठ आए। तीन साल है इसकी तीन बार, चौंसठ का क्यूब चार, एक सौ पच्चीस का पाँच। अगर हम क्वेश्चन को ध्यान से देखें तो चार के हो गए पाँच, तो एक रुपये ब्याज बनाए चार से गुना सौ, तो आंसर आएगा ट्वेंटी फाइव परसेंट। वापस दोबारा देखें, चौंसठ के एक सौ पच्चीस, क्वेश्चन में तीन साल इनका रूट लेंगे चार और इसका लेंगे पाँच। अब चार के पाँच हो गए, एक रुपये ब्याज है चार से गुना सौ बराबर पच्चीस परसेंट। अगर हम और कुछ एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि अगर हम यहाँ पे लेते हैं दो साल और दो साल में ले लेते हैं पच्चीस बटे सोलह, सपोज हम ले लेते हैं पच्चीस बटे सोलह और साल ली हमने दो, तो हमारा लिखने का तरीका है मूलधन और मिश्रधन, मूलधन और मिश्रधन। क्वेश्चन में मूलधन है सोलह, मिश्रधन है पच्चीस, सोलह पच्चीस लिखेंगे। क्वेश्चन में दो साल हैं तो ऐसा नंबर आपको चुनना चुनना है जिसका रूट आ जाए, इसका चार और इसका पाँच। अब चार के पाँच हो गए, एक रुपये ब्याज चार से गुना सौ, तो इस सवाल का आंसर आएगा ट्वेंटी फाइव परसेंट। आसानी से हम इस क्वेश्चन का आंसर ज्ञात कर सकते हैं। चलो अगला क्वेश्चन हमारे सामने है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन लिखा हुआ है कि दस परसेंट वार्षिक दर से तीन साल के लिए किसी धनराशि के टीआई और एसआई का डिफरेंस।
सीआई और एसआई का डिफरेंस हमें दिया गया है 620 और क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि वो धनराशि कितनी है। देखो सीआई एसआई का डिफरेंस दिया गया है तो ये डबल क्वेश्चन है, आपको सीआई भी पता करना है एसआई भी पता करना है। ध्यान से देखें, जब भी क्वेश्चन में मूलधन नहीं है तो मैंने आपको बताया रेट पर जाना है। अगर क्वेश्चन में मूलधन नहीं है तो आपको रेट पर जाना है। तो रेट है इसमें दस परसेंट, जिसको कहेंगे एक बटा दस। अब क्वेश्चन में देखिए तीन साल है, जितनी साल होगी उतनी बार आपको गुना करनी है। इसके तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे एक हज़ार, तो हम एक हज़ार रुपये मान लेते हैं। और क्वेश्चन में तीन साल है, पहली दूसरी तीसरी, तो एक हज़ार का दस परसेंट, दस परसेंट को एक बटा दस कहते हैं। अब एक हज़ार का एक बटे दस करेंगे तो दस, इधर भी दस आएगा और इधर भी दस आएगा। सबसे पहले तीनों को बराबर बांटेंगे, दस दस और दस। अब दस का दस परसेंट करेंगे एक। जब आप तीसरे साल जाओगे तो इसका एक बटे दस करेंगे, एक बटे दस करेंगे तो एक, इसका कर, इसका एक बटे दस, सौ, सौ होगा, सॉरी सौ सौ रुपये करेंगे। इसका एक बटे दस करेंगे दस, और इसका करेंगे दस, दस और एक। वापस दोबारा देखें, अगर हमारे पास क्वेश्चन में मूलधन नहीं है तो आपको रेट पर जाना है। रेट हमारा टेन परसेंट, जिसको एक बटा दस कहेंगे। क्वेश्चन में जितने साल होंगे नीचे वाली संख्या की उतनी बार गुना करके आपको मूलधन लिखना है, एक हज़ार। अब एक हज़ार का एक बटे दस करेंगे सौ, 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 फिर सौ का एक बटे दस करेंगे दस। तीसरे साल आओगे जो पीछे देख रहा है इसका, इसका और इसका सबका कर दिया। अब सीआई और एसआई के अंतर के लिए पहली लाइन छोड़ दे, क्योंकि साधारण ब्याज, साधारण ब्याज की अगर बात करेंगे तो हर साल सौ सौ रुपये तीन सौ और चक्रवृद्धि ब्याज होगा तीन सौ इकतीस। तो अगर अंतर की बात करेंगे तो इकतीस का डिफरेंस है, तो इकतीस की वैल्यू छह सौ बीस, एक हिस्सा बीस के बराबर है। अगर हम क्वेश्चन को ध्यान से देखें तो एक हिस्सा हमारा बीस के बराबर है। धनराशि पूछी जा रही है, धनराशि हमारे पास टोटल एक हज़ार हिस्से हैं, तो एक हिस्सा बीस के बराबर है, तो एक हज़ार की दोनों तरफ आपको गुना करनी है, जो कि आएगा बीस हजार रुपये। तो राइट आंसर बनेगा इसका ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट, चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, किसी धन का चार परसेंट वार्षिक दर से दो साल का सीआई दिया गया, उसी धन का उसी दर पर उतने समय का साधारण ब्याज बताएं। देखें, सबसे पहले अगर मैं आपको डायरेक्ट अप्रोच की बात करूं, सेम पैसे का सीआई देके एसआई निकलवाए तो इसका डायरेक्ट तरीका होता है साधारण दो सौ गुना चक्रवृद्धि ब्याज। साधारण ब्याज पूछे तो 200 गुना चक्र चक्रवृद्धि ब्याज बटे 200 प्लस दर। अगर हम इसकी डायरेक्ट अप्रोच की बात करें तो ये आप लगा सकते हैं 200 गुना चक्रवृद्धि ब्याज 200 प्लस दर। अब 200 गुना चक्रवृद्धि ब्याज क्वेश्चन में 102 दिया है और 200 में दर जोड़ेंगे 204 बनेगा। इससे ये कैंसिल होगा दो बार और आंसर आएगा सौ रुपये।
अगर हम डायरेक्ट अप्रोच की बात करें तो 200 गुना चक्रवृद्धि ब्याज बटे 200 प्लस दर आएगा, तो 200 गुना चक्रवृद्धि ब्याज बटे 200 प्लस दर, आंसर आएगा 100 रुपये। तरीका नंबर वन। अब इसे प्रॉपर अगर मेथड से करें हम, तो अगर पहली लाइन को हम ध्यान से देखें तो मैंने आपको बताया था अगर क्वेश्चन में मूलधन नहीं है तो आपको दर पे आना है। दर दी हुई है चार परसेंट, चार परसेंट का अर्थ हो गया एक बटा पच्चीस। अब क्वेश्चन में दो साल है, अगर क्वेश्चन में दो साल है तो नीचे वाली संख्या की दो बार गुना करेंगे छः सौ पच्चीस रुपये। छः सौ पच्चीस का एक बटे पच्चीस करेंगे पच्चीस और इधर भी पच्चीस। सबसे पहले दोनों साल को बराबर देंगे पच्चीस पच्चीस, फिर पच्चीस का एक बटे पच्चीस करेंगे तो एक। ये टेबल आपको फिल करनी है। क्वेश्चन में लिखा हुआ है दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज। अगर दो साल के चक्रवृद्धि ब्याज की बात करेंगे तो इक्यावन, तो इक्यावन की वैल्यू दी है एक सौ दो, तो एक हिस्सा हमारा दो के बराबर बनेगा। अगर एक हिस्सा हमारा दो के बराबर बनेगा और क्वेश्चन में साधारण ब्याज पूछा जा रहा है, साधारण ब्याज अगर पहले साल पच्चीस है तो अगले साल भी पच्चीस होगा। अगर इस साधारण ब्याज देखेंगे तो पचास बनेगा, तो अगर दो की वैल्यू पचास, दो एक की वैल्यू दो, तो पचास की वैल्यू बनेगा सौ रुपये। भाई साधारण ब्याज हर साल बराबर होता है, तो साधारण ब्याज पे पीछे से ब्याज नहीं मिलता है। नेक्स्ट, चलो अगला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन दिया गया है, चक्रवृद्धि ब्याज पर जमा की गई बारह हजार की धनराशि पांच साल में डबल हो जाती है। पूछा जा रहा है ये राशि बीस साल में कितनी हो जाएगी। क्वेश्चन को ध्यान से देखें, बारह हजार रुपये कहता हर पांच साल में डबल हो रहे हैं, पहले पांच साल में इसको डबल करेंगे चौबीस हजार, अगले पांच साल में ये डबल होगा अड़तालीस हजार, फिर अगले पांच वर्ष में ये छियानवे हजार हो जाएगा, और अगले पांच साल में अगले पांच साल में एक लाख बानवे हजार बनेगा। तो क्वेश्चन की लैंग्वेज को आप समझने की कोशिश करें कि पैसा पाँच साल में डबल हो रहा है। अगर पाँच साल में डबल हो रहा है तो बारह के चौबीस हो गए, चौबीस के अड़तालीस हो गए, अड़तालीस के एक छियानवे और एक छियानवे के एक लाख बानवे हजार, छियानवे के एक लाख बानवे हजार। तो टोटल बीस साल में पूछा जा रहा है तो आंसर आएगा हमारा एक लाख बानवे हजार। तरीका नंबर एक, इसका एक कंसेप्ट आप और देख सकते हैं। पांच साल में डबल हो रहे हैं, अगर पांच साल में डबल हो रहा है, पूछ रहा है बीस साल में कितना होगा। अगर ये पैसा पांच साल में डबल हो रहा है, बीस साल में पूछा जा रहा है। देखिए ये कितने गुना है, चार गुना। जितने गुना होगा चार गुना, उतनी पावर आप इस पर लगा दें सोलह गुना। ध्यान से देखें इस पॉइंट को, अगर ये चार गुना है तो आपको इस पर चार पावर लिखनी है, तो हमारा पैसा सोलह गुना हो जाएगा। पैसे हमारे सामने थे बारह हजार, और बारह हजार का अगर हम सोलह गुना करेंगे तो एक लाख बानवे हजार। आंसर हमारा बनेगा एक लाख बानवे हजार। अगर हम और एक दो एग्जाम्पल समझने की कोशिश करें ये देखें, जैसे पाँच साल में तीन गुना हो रहा है तो पूछे दस साल में कितना होगा। अगर कोई पैसा पाँच साल में तिगुना हो रहा है दस में, देखिए ये डबल है, अगर ये डबल है तो इतनी पावर आप इस पे लगा दें नौ गुना, जितने गुना होगा उतनी पावर लगा के आप आसानी से आंसर ज्ञात कर सकते हैं। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है, चक्रवृद्धि ब्याज की किस दर पर कोई धनराशि एक साल में 650, दो साल में 676 हो जाएगी, दर पूछा जा रहा है। देखिए दो मिश्रधन आपको दिए गए हैं, अगर दो मिश्रधन दिए जाएं तो मैं आपको बता रहा हूं 650 इन दोनों का रेशो निकालें, अगर आप इनको कैंसिल करना चाहें कर लें। उसके बाद ये देखेंगे इन दोनों में एक साल का गैप है, अगर एक साल का गैप है तो कुछ नहीं करना, एक साल का गैप है तो आपको कुछ भी नहीं करना इसमें। अगर दो साल का गैप हो तो इनका वर्गमूल लेना है, जैसे पीछे एक दर का क्वेश्चन आ चुका है। तीन साल का गैप हो तो क्यूब रूट लेना है। तो एक साल के लिए कुछ नहीं करेंगे, डायरेक्ट आप पढ़ेंगे 650 के 676। अगर 650 के 676 हो गए, छब्बीस रुपये ब्याज है, मूल 650 है गुना सौ, तेरह से दो, तेरह से पाँच, पाँच से दो बार, दो दूनी चार परसेंट। अगर क्वेश्चन में रेट बोला जाए तो आपको चार परसेंट यहाँ पे पैसा लगाना है। तो इस क्वेश्चन में रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारा चार परसेंट है। अगर मूलधन की बात करें तो देखिए एक साल का सीआई और एसआई बराबर होता है, सीआई और एसआई बराबर का अर्थ ये हुआ चार परसेंट। अगर एक साल में साधारण ब्याज भी और चक्रवृद्धि ब्याज पहले साल का बराबर होता है, तो पहले साल का अगर हम साधारण ब्याज देखें तो चार परसेंट, तो चार परसेंट ब्याज है। बट ये कह रहा है होता है, होने का मतलब ये मिश्रधन दिया हुआ है, तो यदि साधारण ब्याज में परसेंटेज को ब्याज में बदलना होता है, क्योंकि मूलधन सौ परसेंट होता है, तो एक सौ चार परसेंट, एक सौ चार परसेंट की वैल्यू छः सौ पचास के बराबर है। तेरह से आठ बार, तेरह पंजे पैंसठ जीरो, दो से चार बार, दो से पच्चीस बार, एक परसेंट की वैल्यू बनेगी, एक परसेंट की वैल्यू हमारी बनेगी छः दशमलव दो पाँच। सौ परसेंट का मान चाहिए छः सौ पच्चीस रुपये। तो इस सवाल का आंसर आएगा हमारा छः सौ पच्चीस रुपये। वापस दोबारा देखें, अगर इन दोनों का गैप स्टार्टिंग में लिखा हुआ है तो एक डायरेक्ट तरीका और लगा सकते हो आप, कम मूलधन की दो बार गुना अपॉन अधिक मूलधन, तो इसका भी सॉल्यूशन 625 ही बनेगा। दोबारा देखें, मूलधन मिश्रधन का रेशो लें, उसके बाद आप दर ज्ञात कर लें, दर ज्ञात करने के बाद आसानी से आप ज्ञात कर सकते हैं। अगर डायरेक्ट अप्रोच और चाहते हैं तो एक तरीका और देखें, एक तरीका और देखें। देखिए हमें ये देखना है कि एक साल में, एक साल में हमें ये देखना है कि एक साल बाद ये पैसा कितने गुना हो गया। आप ये अप्रोच भी लगा सकते हैं, एक साल में इतना, दो साल में इतना, तो बड़े नंबर को छोटे नंबर से डिवाइड कराएं। तेरह पंजे पैंसठ जीरो, तेरह चौका बावन, तेरह पंजे पैंसठ दो बार, दो से पच्चीस, दो से छब्बीस। मतलब एक साल बाद हो रहा है 650, तो एक साल में हमारा पैसा छब्बीस बटे पच्चीस हो चुका है। तो जो भी पैसा शुरू में रहा होगा वो भी एक साल में छब्बीस बटे पच्चीस गुना होकर 650 रुपये बनेगा। तेरह से दो बार पचास बार, दो से पच्चीस, क्रॉस गुना करेंगे 625। चलो अगले क्वेश्चन पाते हैं अब। चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन लिखा हुआ है, छह हजार रुपये का दस परसेंट वार्षिक दर से डेढ़ साल का सीआई बताएं जबकि ब्याज वार्षिक रूप से संयोजित हो। मैंने आपको अपनी वीडियो में हर टाइप का एक एक क्वेश्चन यहाँ पे कवर कराने की कोशिश करी है ताकि आपको ब्याज वाला टॉपिक काफी आसानी से क्लियर हो जाए। छह हजार है। अब डेढ़ साल वाले में हमें ध्यान रखना दो स्टेप तैयार करने, दो साल और दूसरी साल का आधा करेंगे, या पहली साल आप दस लेंगे, अगले साल आप पांच भी ले सकते हैं। दूसरा मेथड इसका है पांच परसेंट लेकर, बट हम बराबर लेकर दूसरे का हाफ करेंगे। छह हजार का अगर दस परसेंट करेंगे तो छह सौ और इधर भी छह सौ, और छह सौ का दस परसेंट करेंगे तो साठ। सबसे पहले दो स्टेप हमें तैयार करने हैं और दूसरे स्टेप का आधा करना है। पहले साल ब्याज बनेगा छह सौ, दूसरे साल बनेगा छह सौ साठ और छह सौ साठ का आधा करेंगे तो छह सौ प्लस तीन सौ तीस आंसर बनेगा नौ सौ तीस। तो इस सवाल का आंसर हमारा बनेगा ऑप्शन नंबर सी। चलो अगले क्वेश्चन पाते हैं अब। किसी धनराशि पर एक निश्चित दर से दो साल का साधारण और चक्रवृद्धि का ब्याज आपको दिए गए हैं। साधारण ब्याज 900, चक्रवृद्धि ब्याज 900 दर धनराशि पूछा जा रहा है या हमसे दर भी पूछी जा सकती है। इसमें दो सवाल बनते हैं, दर बताओ या धनराशि बताओ। देखिए सबसे पहले आपको साधारण ब्याज देखना है। अगर दो साल का साधारण ब्याज 900 है, दो साल का साधारण ब्याज 900 है, तो साधारण ब्याज हर वर्ष का बराबर होता है। साधारण ब्याज प्रत्येक वर्ष का बराबर होता है। पहले साल साढ़े चार सौ, अगले साल भी साढ़े चार सौ। सबसे पहले बराबर बांटे 900। अगर हम चक्रवर्ती ब्याज देखें नौ सौ चौवन, तो बचा हमारा चौवन। नौ सौ रुपये हो चुका है, चौवन रुपये बचा। अब ये चौवन रुपये ब्याज है साढ़े चार सौ का, चौवन ब्याज बनता है साढ़े चार सौ पर, परसेंटेज की गुना करेंगे हम सौ से, जीरो से जीरो, नौ से पाँच बार, नौ से छः बार, पाँच से दो बार, बारह परसेंट।
अगर क्वेश्चन में रेट बोला जाए, वापस दोबारा देखें, दो साल का साधारण ब्याज 900, चक्रवर्ती नौ सौ चौवन, साधारण ब्याज हर वर्ष का बराबर होता है 450 450, पहले बराबर बांटे 900, चक्रवर्ती ब्याज में अगर इसको बदलना है तो बचा हमारा चौवन। अब चौवन ब्याज है साढ़े चार सौ का गुना सौ, तो हमारा रेट आएगा बारह परसेंट। अगर हमें दोनों ब्याज चुनने को मिले तो आप साधारण लें या चक्रवर्ती लें, बट हम साधारण से आसानी से ज्ञात कर सकते हैं मूलधन। एक साल का रेट है बारह, जब एक साल का साधारण बारह है तो दो साल का चौबीस, चौबीस परसेंट वैल्यू बनेगी नौ सौ की। छः से चार बार, छः से डेढ़ सौ बार, तो एक परसेंट अगर पता करनी है तो चार से डिवाइड कराएंगे और गुना सौ, टोटल पैसा सौ परसेंट होता है, तो ये बनेगा सैंतीस सौ पचास रुपये। तो आंसर आएगा इसका सैंतीस सौ पचास। सबसे पहले दर निकालेंगे, दर निकालने के बाद साधारण ब्याज आप चुने, एक साल का बारह क्योंकि साधारण बराबर होता है, तो दो साल का चौबीस, चौबीस परसेंट बराबर नौ सौ, एक परसेंट बराबर नौ सौ बटे चौबीस, टोटल वैल्यू सौ परसेंट होती है। नेक्स्ट, चलो अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, चक्रवर्ती ब्याज की किसी दर से कोई धनराशि दो साल में इतनी, तीन साल में इतनी, दर आप बताइए, वार्षिक दर कितनी है। तो मैंने आपको इसका प्रॉपर तरीका, चलो एक बार इसका प्रॉपर तरीका लेते हैं। प्रॉपर तरीका होता है इसका मिश्रधन बराबर मूलधन वन प्लस दर बटे सौ की पावर एन। चलो पहले अधिक वर्ष वाला लेते हैं, छब्बीस सौ बीस, छब्बीस सौ बासठ मिश्रधन है, मूलधन नहीं पता, वन प्लस आर बटे सौ की पावर तीन। इसी तरह दो साल में दो, दो साल में चौबीस बीस बराबर मूलधन one plus R by hundred की पावर टू। अगर हम इन दोनों को डिवाइड कराएं तो पी से पी कैंसिल, और दो से डिवाइड कराएंगे बारह सौ दस बार, और दो से डिवाइड कराएंगे आप तेरह सौ इकतीस, ये हो गया। ग्यारह से एक सौ दस बार, एक सौ इक्कीस बार, ग्यारह से दस बार और ग्यारह से ग्यारह बार, तो दस बटे ग्यारह इधर बनेगा, दस बटे ग्यारह। अगर इधर माइनस करोगे, ऊपर जाकर माइनस होगा, तो ये आएगा ग्यारह बटे दस बराबर one plus R by hundred. नीचे से जब ऊपर जाएगा तो माइनस में आएगा, और प्लस का वन इधर आके माइनस आएगा तो एक बटा दस बराबर आर बाई हंड्रेड। जीरो से जीरो आर बाई आर बराबर टेन परसेंट। अगर इनके प्रॉपर मेथड की बात करेंगे तो ये हमारा प्रॉपर मेथड है, बट अब हम इस क्वेश्चन की डायरेक्ट अप्रोच शुरू करेंगे। अगर हम इस क्वेश्चन की डायरेक्ट अप्रोच समझना चाहें तो हमें दोनों साल के मिश्रधन लिखने हैं, चौबीस सौ बीस और छब्बीस सौ बासठ।
दोनों साल के मिश्र धन लिखें। इसके बाद आपको देखना है यहाँ गैप है एक साल का। अगर एक साल का गैप है तो कुछ नहीं करना। अगर क्वेश्चन में गैप आपका दो साल का बने तो दोनों संख्याओं का वर्गमूल लेना है। तो एक साल का गैप है चौबीस सौ बीस के छब्बीस सौ बासठ, दो सौ बयालीस ब्याज मिला है चौबीस सौ बीस से। परसेंट के लिए गुना करेंगे हम सौ से, इससे टेन बार जाएगा, राइट आंसर बनेगा हमारा टेन परसेंट। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है, किसी राशि पर आठ परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से पहले साल का ब्याज दिया गया है, दूसरे साल का ब्याज पूछा जा रहा है। पहले साल का ब्याज आपको दिया गया, सेकंड ईयर का ब्याज पूछा जा रहा है। चक्रवृद्धि ब्याज होता है जब ब्याज पे भी ब्याज मिलना शुरू हो जाए। तो अड़तालीस का अगर हम आठ परसेंट करेंगे तो तीन सौ चौरासी बटे सौ, ये आएगा तीन रुपये चौरासी पैसे। तो ध्यान रखना जो पहले साल का ब्याज है उसमें तीन रुपये चौरासी पैसे और जोड़ दें, क्योंकि दूसरे साल पिछले वाले ब्याज पर दोबारा ब्याज आपको निकालना है। तो पिछले साल का ब्याज का दोबारा ब्याज निकालेंगे तो आंसर आएगा अड़तालीस प्लस तीन चौरासी, आंसर आएगा क्या इक्यावन रुपये चौरासी पैसे। नेक्स्ट, चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन लिखा हुआ है कि किसी धनराशि के दस परसेंट वार्षिक दर से दो साल के चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर चालीस रुपये है, पूछा जा रहा धनराशि कितनी है। देखें दस परसेंट, दस परसेंट को हम बोलेंगे एक बटा दस। दस परसेंट ब्याज का अर्थ हुआ एक बटा दस। क्वेश्चन में अगर दो साल हैं तो इसकी दो बार मल्टीप्लाई करनी है, सौ रुपये हम मानते हैं सौ रुपये, साल हैं दो, सौ का एक बटे दस करेंगे तो दस दस, सबसे पहले इनको बराबर बांटेंगे दस दस, और दस का एक बटे दस करेंगे एक। क्वेश्चन में सीआई और एसआई का अंतर दिया है। सीआई और एसआई के अंतर के लिए पहली लाइन आपको छोड़नी है, अंतर एक और एक की वैल्यू चालीस है। अगर एक हिस्सा हमारा चालीस के बराबर है तो क्वेश्चन में सौ हिस्से, सौ हिस्से हमारे बनेंगे चार हजार रुपये के बराबर। तो इस सवाल का आंसर बनना चाहिए ऑप्शन नंबर ए। ये देखें, चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने। क्वेश्चन लिखा हुआ है, किस धन पर पाँच परसेंट वार्षिक दर से दो साल का सीआई और एसआई का अंतर पैंतीस रुपये, वो धन बता दो। देखिए पाँच परसेंट बताया जा रहा है, पाँच परसेंट को हम एक बटा बीस कहेंगे। क्वेश्चन में दो साल है, अगर क्वेश्चन में दो साल है तो नीचे संख्या की दो बार मल्टीप्लाई करनी है। अगर बीस की दो बार मल्टीप्लाई करेंगे तो चार सौ आएगा। चार सौ रुपये पे दो स्टेप हमें तैयार करने हैं। चार सौ का एक बटे बीस करेंगे तो बीस, और इधर भी बीस, और बीस का एक बटे बीस करेंगे तो एक। अब सीआई और एसआई का अंतर आपको दिया गया है पैंतीस। अगर हम सीआई और एसआई के अंतर की बात करें तो एक, एक की वैल्यू पैंतीस है, चार सौ हिस्से चाहिए तो चार सौ की अगर पैंतीस से गुना करेंगे तो ये आएगा चौदह हजार रुपये। तो इस सवाल का राइट आंसर बनना चाहिए ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट, किस धन पर किसी निश्चित दर से दो साल का साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज हमें दिया गया है, पूछा जा रहा रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है। देखिए दो साल है, दो साल का अगर साधारण ब्याज 120 है तो साधारण ब्याज प्रत्येक वर्ष बराबर होता है। पहले साल हमारा 60 है, अगले साल भी 60 होगा। 120। चक्रवृद्धि ब्याज दिया गया 129, 129 में 120 आ चुका है, 9 बचे। अब हमें देखना ये 9 रुपये ब्याज है 60 का, 9 रुपये ब्याज है 60 का, गुना करेंगे 100 से, 20 से 3 बार, 20 से 5 बार, तो आंसर बनेगा हमारा 15%। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट, कुछ धन उधार लिया गया है, इसे दो वार्षिक किस्तों में चुकाया गया, प्रत्येक किस्त आठ सौ बयासी की और रेट पाँच परसेंट है। पूछा जा रहा है उस व्यक्ति ने कितना धन उधार लिया। देखिए किस्त वाला क्वेश्चन आपको समझना है, हमें लिखना है उधार और किस्त। रेट हमारा पाँच परसेंट है, पाँच परसेंट को एक बटा बीस कहेंगे। अगर हम पहले साल बीस लेते हैं तो इक्कीस देने हैं। पहले साल अगर आप देखेंगे तो बीस के इक्कीस देने हैं। दूसरी साल अगर आप देखेंगे तो दो बार गुना करेंगे चार सौ के चार सौ इकतालीस। दूसरी बार देखेंगे दो बार गुना। इस क्वेश्चन में हमें किस्त बराबर करनी है, क्योंकि क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि दोनों वार्षिक किस्त बराबर। वार्षिक का अर्थ हुआ दोनों साल हमारी किस्त बराबर है। दोबारा देखें, पाँच परसेंट को एक बटा बीस कहते हैं। अगर हम बीस रुपये लेंगे तो हमें इक्कीस देना है। दूसरे साल है तो दो बार गुना करेंगे, तीसरी साल है इसकी तीन बार गुना करेंगे। किस्त बराबर करेंगे तो इक्कीस की गुना दोनों तरफ करें। अब क्वेश्चन में दिया गया है प्रत्येक किस्त का मान, प्रत्येक किस्त का मान अगर हम प्रत्येक किस्त देखना चाहें तो चार सौ इकतालीस, चार सौ इकतालीस वैल्यू बराबर है आठ सौ बयासी की, एक हिस्सा बराबर होगा दो के। अगर एक हिस्सा दो के बराबर है तो चार सौ बीस और चार सौ, टोटल कितना पैसा उधार लिया, पहले साल चार सौ बीस और अगले साल चार सौ, तो आठ सौ बीस की वैल्यू आपको निकालनी है। टोटल आठ सौ बीस की वैल्यू निकालनी है। अगर एक हिस्सा दो के बराबर है तो आठ सौ बीस वैल्यू बनेगी सोलह सौ चालीस रुपये के बराबर। ऑप्शन नंबर रहेगा हमारा बी। नेक्स्ट, चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन लिखा हुआ है, यदि किसी धनराशि पर आठ परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से एक साल के अर्धवार्षिक रूप से संयोजित सीआई और एसआई का अंतर तीस है, वो धनराशि बताएं। देखिए इसमें एक पॉइंट लिखा हुआ अर्धवार्षिक। अब छमाही वाले क्वेश्चन में हमें ध्यान रखना है कि समय तो डबल होता है और रेट आधा होता है। ये पॉइंट मैंने स्टार्टिंग में आपको सिखाया था, टाइम डबल रेट आधा। तो सबसे पहले आपको रेट पाना है चार बटे सौ, एक बटा पच्चीस। क्वेश्चन में दो साल हैं, क्वेश्चन में जितने भी साल होंगे नीचे वाली संख्या की उतनी बार गुना छह सौ पच्चीस। छह सौ पच्चीस का अगर एक बटे पच्चीस करेंगे पच्चीस, पच्चीस और पच्चीस का एक बटे पच्चीस करेंगे तो एक। सबसे पहले अपना ग्राफ तैयार करें। क्वेश्चन में सीआई और एसआई का अंतर दिया है, सीआई और एसआई का अंतर एक और एक की वैल्यू तीस है। अगर एक वैल्यू तीस है, टोटल मूलधन छह सौ पच्चीस है, छह सौ पच्चीस में तीस की गुना करें।
पिछहत्तर अठारह जीरो, अठारह हजार सात सौ पचास रुपये। तो राइट आंसर रहेगा इसका ऑप्शन नंबर सी। तो आज की वीडियो को हम इसी क्वेश्चन के साथ समाप्त करते हैं। आशा करता हूं आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। हर टाइप का क्वेश्चन मैंने इसमें डाला है। अपने कमेंट्स आप जरूर भेजें। हमारे एस चांद के ऑफिशियल YouTube channel को आप जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Thank you.